हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको बताएंगे pf ka paisa pura kaise nikale, क्योंकि आपने बहुत सुना होगा कि pf ka paisa kaise निकालते हैं और पूरा pf ka paisa निकालना कोई आपको नहीं बताएगा, बताएगा तो अलग-अलग तरीके से बताएगा, लेकिन मैंने एक ही वीडियो के अंदर बहुत चीज़ें कवर करी है। आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना, जिससे आप अपना pf ka pura paisa निकाल पाओगे, जिसमें लिखा है ओनली पीएफ विड्रॉल 19 फॉर्म। तो 19 फॉर्म पहले भरा जाता है, टेन सी फॉर्म बाद में भरा जाता है। पूरा समझाऊंगा, आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पीडीएफ भी यहाँ पर हम भर चुके हैं और लिखा भी आ गया है कि आपका pf ka paisa पीएफ फाइनली विड्रॉल के लिए हो चुका है। अब ये पैसा कितने दिन में आता है? कम से कम 10 से 12 दिन के अंदर आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ जाएगा यह जो पैसा है, इसको जो अप्लाई करते हो। तो वीडियो में पूरा बने रहना, पूरा मैं प्रोसेस आपको समझाऊंगा। दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर जाकर ई पी एफ ओ टाइप करना है। जैसे ही आप ई पी एफ ओ टाइप कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर यू ए एन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं फटाफट इस पर यू ए एन पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करते के साथ आपके सामने ये कुछ इस प्रकार से खुल जाता है। आपको मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, आपको इसको डेस्कटॉप साइड मोड में कर लेना है। अब डेस्कटॉप साइड मोड क्या होता है, क्योंकि आपका मोबाइल एक कंप्यूटर की स्क्रीन की तरह काम करे और कभी भी आपका एरर ना आए। तो थ्री डॉट जो दिख रहा है यहाँ पर, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दिख रहा है डेस्कटॉप साइड, इस पर आपको कर लेना है। ठीक है, जैसे आपको समझा रहा हूँ वैसे समझ लेना है, ठीक है ना। अब आपको यहाँ पर अपना लॉगिन करना है। साइन इन करने के लिए आपको अपना एक यू एन ए नंबर और पासवर्ड की ज़रूरत होती है। अब ये यू एन ए नंबर क्या होता है, ये पासवर्ड क्या होता है, ये जब आप अपना यू एन ए एक्टिवेट करते हो तभी जाके आपको मिलता है, ठीक है ना। तो यू ए एन नंबर एक पासवर्ड, ठीक है ना, इसकी ज़रूरत है। यहाँ से आपको साइन इन कर लेना है। ये कैप्चा आपको यहाँ डाल देना है। यहाँ पर आपको डालने के बाद में साइन इन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे आपको करना है। मैं हर वीडियो में बताता हूँ, साइन इन करना आप जानते होंगे। अगर पासवर्ड आपका खो गया है तो आप फॉरवर्ड पासवर्ड कर लेना। चैनल पर ऑलरेडी मेरे सभी वीडियो मिल जाएंगे, जो भी आप करना चाहते हो सारे वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, ठीक है। तो चलिए फटाफट मैं लॉगिन हो जाता हूँ। जब आप साइन इन हो जाओगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर दिखा गया एक ऑप्शन ऑनलाइन सर्विसेज का, इस पर ही आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे आपको चलना है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, फॉर्म भरने से पहले का आपको मैं जो ये फ़ोटो दिखा रहा हूँ आपको इस वीडियो को प्लीज़ ज़रूर देख लेना, क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि पूरा pf ka paisa अगर आप निकालते हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। और एग्जिट डेट डालना होता है, एग्जिट डेट डालने के बाद में ही आप अपना pf का पूरा pf ka paisa निकाल पाते हो। आप ऐसा मत सोचना बिना एग्जिट डेट के आप पूरा pf ka paisa निकाल पाओगे, तो वीडियो जरूर देख लेना आप, ठीक है। क्योंकि ऑनलाइन पीएफ का जो पैसा निकालते हो आप ऑनलाइन सर्विसेज जैसे मैं क्लिक करूंगा तो वहां से ओनली आप 19 फॉर्म और टेन सी फॉर्म को ही भर पाते हो, ठीक है ना। उससे पहले का जो प्रोसेस है पूरा pf ka paisa निकालने के लिए, तो उससे पहले का जो प्रोसेस है इस वीडियो को देख लेना, इसमें मैंने प्रॉपरली समझाया है, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। तो ऑनलाइन सर्विस में यहाँ से क्लिक कर देता हूँ।
दिख रहा होगा। और इस पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ लिखा है क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस ten C and ten D. तो यहीं से ही हम हमारा pf ka pura paisa nikalne का जो फॉर्म होता है उसको भरेंगे। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं अपना अकाउंट नंबर डाल दूंगा, जो भी मेरा पीएफ या यूएनए के साथ जुड़ा है अकाउंट नंबर वह मैं डाल दूंगा। और उसके बाद में वेरीफाई ऑप्शन पे मैं यहाँ से क्लिक कर दूंगा। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ से वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। अकाउंट नंबर डालने के बाद में निजी पहचान को छुपाते हुए मैं ये सब कुछ आपको करके दिखा रहा हूँ। यस और नो का, तो आपको यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। पूरा समझा रहा हूँ, ये वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया तो आपको किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं होगी। सब कुछ आप अपने मोबाइल की सहायता से ये सब कर पाओगे, क्योंकि ये मैं आपको शूट करके जो दिखा रहा हूँ मोबाइल से ही कर रहा हूँ। तो यस पर क्लिक कर देता हूँ। जाता है जिसमें लिखा होता है प्रोसेस्ड फॉर ऑनलाइन क्लेम, तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। फॉर्म है पीएफ विड्रॉल का, वह यहाँ खुल चुका है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये खुल गया है। नीचे का जो आपको मैं स्क्रॉल करके दिखाऊंगा वह पूरे फंक्शन आपको भरने होते हैं। और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ जो छोड़ने के दिनांक होते हैं, जिसको डेट ऑफ लिविंग होते हैं, रहा था ना आपको, क्योंकि जब तक आप पूरा पीएफ का पैसा नहीं निकाल पाते जब तक आपका ये दो चीज़ ना हो। तो मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, इसको आपको पढ़ना है क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूँ, इसको ज़रूर समझ लेना आपको। जिसमें लिखा होता है छोड़ने का दिनांक, जिसको डेट ऑफ लिविंग बोलते हैं, और यहाँ पर लिख रहा है, ठीक है ना, सेवा छोड़ने का कारण, यहाँ पर शॉर्ट सर्विस सेवा छोड़ने का कारण आ रहा है। ये दो चीज़ होना आपका जरूरी है क्योंकि इनको भरना जरूरी होता है। तभी तो मैंने बोला था वो वीडियो आप जरूर देख लेना जो थंबनेल के माध्यम से मैंने आपको बोला था। उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके आराम से देख लेना। यहाँ लिखा हुआ है I want to apply, तो मैं आपको बता देता हूँ I want to apply का मतलब है यहाँ से आप किस चीज़ के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो, अपना जो पीएफ निकाल रहे हो वह किस से संबंधित है। तो यहाँ पर ओनली ओनली पीएफ विड्रॉल, मतलब कि पूरा पीएफ का पैसा निकालने के लिए क्या लिख रहा है, ओनली पीएफ विड्रॉल। तो पीएफ का जो पैसा है वही विड्रॉल होगा, पेंशन का नहीं होगा यहाँ पर इस ऑप्शन के अंदर, ठीक है ना। क्योंकि पेंशन का अगर आप फॉर्म भरते हो तो वह टेन सी नंबर का होता है, ठीक है। ये जो हम फॉर्म भर रहे हैं ये उन्नीस नंबर का फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है। ये समझाना मेरा बहुत ज़रूरी है आपको। और यहाँ पर आप देख सकते हो फॉर्म जो खुल रहा है वह भी उन्नीस नंबर का फॉर्म खुल रहा है और मैं इसी उन्नीस नंबर का फॉर्म को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है ना। अब उसके बाद में यहाँ से आपको मैं दिखा देता हूँ अपलोड फॉर्म पंद्रह जी। अब पंद्रह जी फॉर्म क्या होता है? पंद्रह जी का मतलब होता है कि अगर आपको टैक्स से बचना है, आपका पीएफ को पैसा टैक्स में कटने से बचाना है, तो आपको पंद्रह जी लगाना जरूरी है। नहीं तो अगर आपका एक लाख डेढ़ लाख तक का जो अमाउंट होता है उस पर जो ईपीएफओ का रूल है उसको अनुसार टैक्स लग जाता है। ज़्यादातर टैक्स चौंतीस परसेंट के आसपास होता है, तो आप अपने अनुसार चलना, ठीक है ना। तो अगर आपको नहीं कटाना है तो पैन कार्ड को आपको अपने पीएफ या यूएनए के साथ लिंक करके रखना है और अपना जो पंद्रह जी फॉर्म है वह भी आपको लगाना है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, हम पंद्रह जी फॉर्म कंपलसरी नहीं है लगाना, ठीक है ना। पंद्रह जी फॉर्म हम नहीं भरेंगे, नीचे का जो प्रोसेस है वह मैं भर के आपको दिखा रहा हूँ फॉर्म।
यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने ये दोनों चीज़ आपको समझा दी है। इसके बाद में जो बारी आती है, यहाँ लिखा हुआ है एम्प्लॉय एड्रेस। तो एम्प्लॉय एड्रेस का मतलब है जो आप एम्प्लॉय हो, खुद अपना PF का पैसा निकाल रहे हो, तो अब आपको अपने आधार कार्ड के बैक साइड में जैसा भी एड्रेस है सेम आपको डाल देना है। ज़्यादातर जो भी पूरा एड्रेस है वह आपको यहाँ डाल देना है। उसके बाद जो भी कुछ बचता है एड्रेस के अंदर वह आपको यहाँ डाल देना है। अब बात आती है यहाँ से सेलेक्ट स्टेट। स्टेट क्या होता है, आप जिस राज्य में होते हो, तो राज्य जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो राज्य की लिस्ट आती है। जो भी आप राज्य में हो, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, गुजरात, जो भी हो आप उसको सेलेक्ट आपको कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद में आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखेगा जिसमें आपको अपना जो सिटी है वह आपको सेलेक्ट करना होता है, ठीक है ना। शहर वगैरह जो भी आपका लगता है वह आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आती है सिटी, तो सिटी के अंदर आपकी जो सिटी है, शहर है, वो ऑप्शन उसके अंदर ये डालना होता है। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ से डालूंगा और आपको समझाऊंगा भी। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और दिखेगा जिसमें लिखा होता है सिटी, तो सिटी में शहर डाल देना है। लास्ट में यहाँ देखोगे तो सिक्स डिजिट का यहाँ पर दे रखा है पिन कोड। अब पिन कोड क्या होता है, आप फॉर्म भरते हो तो आपको बहुत परेशानी आती है। तो पिन कोड वह होता है एक भारतीय डाकघर का, आपके आधार कार्ड के बैक साइड में देखना सिक्स डिजिट होते हैं, जिसको हम पिन कोड नंबर भी बोलते हैं। तो यहाँ पर ये पिन कोड नंबर ही मांग मांगता है, जो आपके ज़िले को काउंट करता है, ज़िले की जगह को काउंट करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये डाल देना है। आप आधार कार्ड के बैक साइड में देखना सिक्स डिजिट मतलब कि छः अक्षर होते हैं गणितीय, वह आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए नीचे का आपको समझा देते हैं। Upload scan copy of cheque and passbook, यह सबसे बड़ा मैटर है, यहाँ पर बहुत गलतियाँ होती है, पूरा समझा रहा हूँ, ध्यान देना। पर लिखा हुआ है चूज़ फाइल। चूज़ फाइल का मतलब होता है कि जो आप फाइल यहाँ पर सेलेक्ट करोगे उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका यहाँ पर कैमरा का ऑप्शन आ जाता है और फाइल का ऑप्शन आ जाता है। तो जो भी आपने फाइल अपनी बना रखी है वह आपकी, यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, वह आपकी जेपीजी। यहाँ पर आप इस गाइडलाइन को ज़रूर पढ़ लेना, नहीं तो आप भी गलती करोगे, पक्का करोगे, मैं बता देता हूँ, आपका फॉर्म सेलेक्ट नहीं हो पाएगा। और यहाँ से आप डायरेक्ट फ़ोटो भी ले सकते हो। चूज़ फाइल पर क्लिक करके कैमरा का ऑप्शन आएगा। या फाइल में से आप लगाते हो तो उसका साइज यहाँ पर ओनली आप पढ़ लेना, मैं आपको जैसे जैसे बता रहा हूँ आपको ध्यान जरूर देना है। यहाँ पर वह आपकी जब भी सेलेक्ट होगा only JPG and JPEG file of minimum 100 K B and maximum 500 K B, ठीक है। आपको समझा रहा है जैसा आपको ध्यान देना है। और उसके ऊपर I F S C code होना चाहिए, अकाउंट नंबर नज़र आना चाहिए और आपका जो भी नेम वगैरह है वह सब कुछ आपका नज़र आना चाहिए साफ साफ, ठीक है। तो यहाँ से आपको यह क्लियर हो चुका होगा। जो भी आप फाइल लगाते हो, पासबुक वगैरह की जो भी फ़ोटो लगाते हो वह चूज फाइल पर खिंचाई कर लगाते हो तो उसका size JPG and JPEG के अंदर होना चाहिए, 100 से सौ के बी मिनिमम और मैक्सिमम पाँच सौ के बी, ठीक है, क्लियर। ये नहीं लगाओगे तो आपका सेलेक्ट नहीं होगा। यहाँ पर आपको एक रेड कलर का मैसेज आ जाएगा और यह आपका सेलेक्ट नहीं होता है, तभी वह आएगा, नहीं तो सेलेक्ट होता है तो ऑटोमेटिक आप we option पर क्लिक करके आप देख भी सकते हो। जस्ट उसके बाद में जो बात आती है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपको यहाँ चौकोर पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर चौकोर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ब्लू कलर का निशान आ जाएगा। उसके जस्ट बाद यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, नीचे की तरफ आपको यहाँ चौकोर पर क्लिक कर देना है, मैंने आपको बताया भी था। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ एक ऑप्शन आ जाता है कि आप अपने आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर है उस पर अब ओटीपी आपका आएगा। मतलब कि जो आधार कार्ड है वह आपके किस मोबाइल नंबर पर लिंक है उसी के ऊपर ओटीपी आएगा, तो वह ओटीपी आपको डालना होता है। तो चलिए मैं यहाँ से इस पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ऑप्शन आ गया है, ब्लू कलर का भी हो चुका है ये है, और यहाँ पर आ गया है ब्लू कलर का गेट आधार ओटीपी। ये ऑप्शन होता है कि अब आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर बोला गया है आपका जो OTP will be send to mobile number registered with UIDAI Aadhaar, मतलब कि जो आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उसी के ऊपर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा डालने का, उसमें आपको डालना होता है, तो आपका उन्नीस नंबर का फॉर्म भर जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ, उन्नीस फॉर्म के बाद भी आपका पीएफ का पैसा रह जाता है, जो होता है पेंशन का। पेंशन का पैसा आपका तभी निकल पाता है जब आपकी सर्विस सिक्स मंथ से ज़्यादा होती है, छः महीने से ज़्यादा की होती है, साल भर तक की होती है, तो आराम से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा ओटीपी आ चुका है। जैसे जैसे मैंने आपको बोला वैसे वैसे आ चुका है, सक्सेसफुली ओटीपी पहुँच चुका है इस मोबाइल नंबर पर जो यहाँ नज़र आ रहा है, ठीक है ना। एक निजी पहचान को ध्यान में रखते हुए आपको यहीं दिखा नहीं सकते। अब ओटीपी हमें यहाँ पर डाल देना है, सिक्स सिक्स डिजिट का वह होता है, ठीक है, छः अक्षर के होते हैं, वह आपको यहाँ डाल देना है। अब validate OTP and submit claim form पर आपको क्लिक कर देना है, तो आपका पीएफ का पूरा पैसा आ जाएगा उन्नीस नंबर का, जिसको हम बोलते हैं only PF withdrawal. Only PF का पैसा विड्रॉल होगा। अब पूरा पैसा पैसा आपका नहीं निकला है, अभी पेंशन का बाकी है, जिसको बोलते हैं पूरा पीएफ का पैसा निकालना, जिसको टेंसी नंबर से जानते हैं, ठीक है। वह भी हम भर के आपको पूरा दिखाएंगे, लेकिन जो ये फॉर्म है ये हमने उन्नीस नंबर का फॉर्म भर के आपको दिखाया। इसके जस्ट बाद आप पाँच मिनट बाद ही आप फॉर्म भर देना, किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं आएगी, पाँच मिनट के बाद ही ये भरा जाता है, ठीक है ना। तो ये चलिए मैं यहाँ से अपना ओटीपी डाल देता हूँ इस ऑप्शन में। ओटीपी आप डाल चुके हैं और आपको छोटे छोटे अक्षरों में दिख रहा होगा, गोल गोल से मैं, मैं डाल चुका हूं। अब मेरे को यहाँ पर validate OTP and submit claim पर फॉर्म पर क्लिक कर देना है। एक चीज़ मैं आपको और अवगत करा देता हूँ, ये फॉर्म भरने का जो स, जो तरीका है ये आराम से आप देख लेना, वीडियो को स्किप करके देखा तो ये समझ में आपको नहीं आएगा। प्लीज़ वीडियो को पूरा दोबारा देख लेना, ठीक है। आपकी एक एमबी तो ख़राब होती है, लेकिन आपका जो ये वीडियो देखते हो तो पूरा प्रॉपर समझ में आपको आ जाएगा, आप खुद से ही सब कुछ ये कर पाओगे। और आपको एक चीज़ मैं अवगत करा देता हूँ, जो भी आपने ये फॉर्म भरा है यह ओनली उन्नीस नंबर का फॉर्म मैंने आपको बताया है। अब वैलिडेट ओटीपी पर जैसे क्लिक करूँगा तो फॉर्म आपका भर जाएगा, सबमिट हो जाएगा और आप अपना पीएफ का पैसा आराम से निकल जाएगा, आपका अकाउंट नंबर अकाउंट में आ जाएगा जो इसके साथ अटैच है। सात से कम से कम दस दिन, दस से बारह दिन के अंदर आपका ये पैसा आ जाएगा। और टेंसी फॉर्म का मैं लिंक, टेंसी फॉर्म जो आपको भरना है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख लेना वीडियो, ठीक है। ऑलरेडी मेरे चैनल पर है टेंसी फॉर्म कैसे भरते हैं, जिसको पेंशन का पैसा निकालना बोलते हैं, ठीक है। और अगर आप डिमांड करते हो तो कल मेरा एक वीडियो आपके कोशिश करूँगा कल आपको टेंसी फॉर्म भरने की वीडियो आपके लिए हाजिर कर दूँ। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। देखते हो फॉर्म हमारा क्लियरली भर चुका है, यहाँ से पूरा देख लीजिए, ये लिखा गया है OTP has been verified, e KYC update and PF final, PF final, ठीक है ना। आप देख सकते हो यहाँ लिखा है PF final withdrawal claim form on submit successfully on unified portal, please click here to log in PDF. तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपका जो पीएफ का पैसा है, फाइनल पीएफ आप भर चुके हैं, उन्नीस नंबर का पैसा फॉर्म भर चुके हैं, अब इसका पैसा आपके सात से आठ दिन के अंदर आपके बैंक अकाउंट नंबर में आ जाएगा। कम से कम ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा जो दिन लगता है वो दस से बारह दिन का लगता है, और ये आपके ऑफिस के ऊपर डिपेंड करता है वह कितने दिन में इसको क्लियर करता है। और पूरा प्रोसेस मैंने बताया है, वीडियो प्लीज़ आप स्किप मत करना, और वीडियो स्किप करिए तो दोबारा प्लीज़ आप ज़रूर देख लेना। और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि आपका कोई पैसा नहीं लगता है, क्योंकि किसी की भी ये हेल्प कर सकती है ये वीडियो। और प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कर देना। और एक अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर जाना, क्योंकि एक लाइक के लिए ही हम आप इतने आपके लिए इतना मेहनत करते हैं, जो आपके लिए हेल्पफुल होती है हमारी वीडियो। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो समझ में आया होगा, आपको पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें, और पीएफ से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।